Hi everyone, welcome to Pooja Luthra YouTube channel. दोस्तों, सुबह सुबह एनर्जी के लिए हम में से कई लोग अपने दिन की शुरुआत कॉफ़ी से ही करते हैं, लेकिन अगर आप कॉफ़ी का सेवन गलत समय पर करते हैं, आपका कॉफ़ी बनाने का तरीका सही नहीं है या फिर आप ज़रूरत से ज़्यादा कॉफ़ी पीते हैं, तो यही कॉफ़ी आपकी एनर्जी चुरा भी सकती है। इतना ही नहीं, ये आपको हाई ब्लड प्रेशर का मरीज़ बनाने के साथ साथ आपकी नींद भी चुरा सकती है। तो इन सब बातों से बचने के लिए आपको ज़रूरत है कि कॉफ़ी को सही समय पर पिएं, सही मात्रा में पिएं और सही तरीके से बनाकर पिएं। तो यही सब बातें आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। सबसे पहले बात करते हैं कि कॉफ़ी किस समय पर पीनी चाहिए। दोस्तों, अगर आप सुबह के वक्त कॉफ़ी पीते हैं तो आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि इस समय ख़ास तौर पर सुबह आठ से नौ बजे के आसपास स्ट्रेस हार्मोन कॉर्टिसोल अपने चरम सीमा पर होता है। तो इस समय पर अगर आप कॉफ़ी पीते हैं तो आपका स्ट्रेस लेवल कम होने के बजाय बढ़ सकता है। अगर आप दिन के 10 बजे से साढ़े ग्यारह बजे के बीच कॉफ़ी पीना पसंद करते हैं या फिर आपको इसकी आदत है तो ये सही समय है कॉफ़ी पीने का। इस समय आपका कॉर्टिसोल का स्तर कम होता है और इस वक्त कॉफ़ी पीना आपके लिए सुरक्षित है। अगर आप 12 बजे से 1 बजे के बीच कॉफ़ी पीते हैं तो ये वो समय है जब कॉर्टिसोल का लेवल फिर से ऊपर उठ जाता है, तो इस वक्त कॉफ़ी पीना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। इसके बाद यानी दोपहर एक बजे के बाद शरीर में कॉर्टिसोल का लेवल फिर से कम होना शुरू होता है, इसलिए एक बजे से शाम के पाँच बजे के बीच में आप किसी भी वक्त कॉफ़ी पी सकते हैं तो आपको बिना नुकसान के एनर्जी मिलेगी। कई लोगों की आदत होती है कि वो खाने के साथ या खाने से एकदम पहले या एकदम बाद कॉफ़ी पीते हैं। ऐसा करना बहुत बहुत नुकसानदायक है क्योंकि इससे शरीर में आयरन का एब्जॉर्प्शन रुक जाता है। खाना खाने और कॉफ़ी पीने के बीच कम से कम एक घंटे का गैप ज़रूर रखें और अगर आप एनीमिक हैं तो ये आपके लिए और भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि अनीमिक लोगों के शरीर में आयरन की कमी होती है। शाम को पाँच बजे के बाद कॉफ़ी ना पिएं क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी नींद खराब हो सकती है। अब बात करते हैं कि कितनी कॉफ़ी आप दिन में पी सकते हैं या कॉफ़ी की कितनी मात्रा सेफ़ है। तो कॉफ़ी आपको दो कप से ज़्यादा नहीं पीनी चाहिए क्योंकि एक बार किसी वक्त पर आपको कॉफ़ी पीने की आदत हो गई तो अपने आप को एनर्जेटिक रखने के लिए और ज़्यादा कॉफ़ी की आवश्यकता आपको महसूस होगी और आप और ज़्यादा मात्रा में कैफ़ीन ग्रहण करेंगे। तो ये एक प्रकार की लत है, इसलिए दो बार से ज़्यादा कॉफ़ी ना पिए। तो इसको बनाने का सही तरीका क्या है? हम में से अधिकतर लोग दूध में कॉफ़ी डालकर बनाते हैं।
दूध में कॉफ़ी ना बनाएं, कॉफ़ी को हमेशा पानी में बॉईल करें और उसमें दो चम्मच दूध ऐड करें और शुगर भी अवॉइड करें। अगर आपको मीठी कॉफ़ी पीनी है तो आप शुगर की जगह पर स्टेविया यूज़ कीजिए। इस तरीके से आप कॉफ़ी बनाएंगे और समय के अनुसार पिएंगे तो आपको कॉफ़ी नुकसान नहीं करेगी और आपको पूरा दिन एनर्जेटिक रखेगी। तो ये थी कॉफ़ी से रिलेटेड कुछ जानकारी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक के बटन पर हिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, अपनी प्लेलिस्ट में इसे शामिल कर लीजिए। और एक बहुत ज़रूरी बात, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो अभी कर लीजिए। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है और जब आप Subscribe का बटन दबाएं तो Subscribe बटन के पास में बेल आइकन भी हिट करें ताकि आप मेरे नए वीडियोस सबसे पहले देख सकें। तो मैं आपसे मिलूंगी एक और अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए take good care of yourself. Bye.